नमस्कार मी अंजिली आपन पहताहाद भारतिय जन्मत नियूस पाहुया आच्चा ठड़क घड़ा मुल ओशो आश्रम बचाव और सब के लिए खुला करो 14 जुलई कोरेगाउ पार्क पुने से गुरु पुर्णिमा के पावन अउसर पर ओशो के सभी अनुयाई आश्रम जाकर ओशो के समाधी का दर्शन करना चाहते थे मगर इन सभी अनुयाईयों को अंदर जाने से माना कर दिया ओशो आश्रम भारत का सबसे पुराना आश्रम है मगर आज इस आश्रम की हाल बहुत ही बुरा है सब कुछ पैसो का अंदादूंत कारोबार यहाँ पे चलता दिखाई देता है भारती जन्मट टीवी टीम ओशो आश्रम पहुंची और सभी अनुयाई एक एकर आश्रम की हकिकत बया करने लगे प्रशासनों की लापरवाही और पुलीस अपना आखे बंद करके देखी वही है और आश्रम के हालाद को अन देखा करके कोई भी कारवाई नहीं की जा रही है यह देखके जन्मट टीवी टीम हैरान रहे ओशो आश्रम में अंदर जाने के लिए एंट्री चार्जेस 975 रुपे तक है और अंदर जाने के बाद वहाँ का खाना पीने का पानी का भी खर्चा बहुत ज्यादा बताया जा रहा है अंदर जाना है तो पैसा तो भरना ही पड़ेगा ऐसे वहाँ के कमिटी ने बोला है यह सुनकर सभी ओशो अनुयाई हैरान परेशान हो गए ये पैसो का लेकर आंदादूंद कारोबार नहीं चलेगा, ओशो सब के है और कोई भी उनके समाधी पर जाने से हमें नहीं रोक सकता ओशो अश्रम बचावर सब के लिए खुला करो, ये निवेदन पॉलिस कमिशनर को दिया गया हम राजपाल जी के पास गये थे, दो लुगाशकाल जी के पास गये राजपाल जी ने पत्र पे लिखते दिया, निदेश दिया कमिशनर को, अप्रोप्रियेट फिर भी अक्षन नहीं लिया गया और आज हम अगर सभाल करें तो हमें बैन कर दिया जाते हैं और मेरे को उन्होंने धंकी भी दी और मुझे ब्लेक्मेल भी करने की कोशिश करी हमने सब क्वेस्चिन्स रेस करें कि पैसे का गबन कैसे हुआ है यह क्यों इस तरीके की चोरी हो रही है हमें आंसर दीजे आप इस धायलोग करिए हमारे साथ ऐसा थोड़ी है कि आप बोलो कि अब मैं तीन करो रिकावर करने के लिए एक सो साथ करोन में अब यह बाशो बिचूंगा यह कहां कि लॉजिक है को बेवकुप यह ऐसा ना करे यह निर्दी ही है अपने पावर का दुरुप योग कर रहे है और हमारे साथ अपना अंधा कानून का फाइदा ले रहे है हमारे धम को दमाने की कोशिश हो रही है हमारे वीजन पीवी चाइनल से जूनने के लिए हमारे चाइनल को सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और लाइप कीजिए